आज महत्वपूर्ण प्रोग्राम में से एक है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे अटैक से बचें, शैतानी उत्पीड़न से। आज मैं बात करने वाला हूँ शैतानी चीज़ों से खतरे के बारे में। लोगों के होता है घर में, कार में, किसी व्यक्ति के ऊपर और बार बार आप जानते हैं। मैं चीज़ें सुन रहा हूँ। मैं असल में महसूस करता हूँ कि पवित्र आत्मा इससे आपसे बात करेगा। मैं सोचता हूँ कि यीशु का शरीर बहुत से विश्वासियों को समझने की ज़रूरत है कि ये कितना खतरनाक है। शैतान चीज़ों का होना या शैतानी चीज़ों का होना, बहुत से लोग यह नहीं जानते। उनके घरों में वो उनके घरों में बीमारी रख सकती है, वो उनके घरों में शैतान रख सकता है, वो उनको बांधे रख सकती है, उनके घरों में बच्चों के साथ, उनके प्रियों के साथ जो किसी लत से आज़ाद नहीं हो सकते, क्योंकि कुछ उनके बेडरूम में है, क्योंकि कुछ उनके घरों में है कि गरीबी भी घर में रह सकती है, उनके परिवार में रह सकती है। उन चीज़ों के कारण मुझे लगता है मैं आपका ध्यान खींच रहा हूँ। परमेश्वर ने मुझे सचमुच इसके बारे में बोलने को कहा। मुझे असल में आपके पूरे ध्यान की ज़रूरत है। कृपया शांति से बैठ जाइए और सब चीज़ों को बंद कर दें। हमारी अच्छी बात होगी जो आपके परिवार को बचा सकती है, संभवतः आपकी ज़िंदगी बचा सकती है, शायद भविष्य में। कई साल पहले मैंने अपने माँ बाप के लिए प्रार्थना की बचाने के लिए। मैंने तीन साल प्रार्थना की पर कुछ नहीं हुआ। एक दिन परमेश्वर मुझसे बोला, बिल्कुल साफ। कई बार परमेश्वर आपसे अचानक बात करता है, आप जानते हैं, जिसके लिए आपको संदेह और प्रश्न होता है। परमेश्वर ने कहा, सीढ़ियों से नीचे जाओ और किताब को ख़त्म कर दो या कहूँ नष्ट कर दो, जो हबली बबली बोतल के अंदर है। मैंने कभी ध्यान नहीं दिया था। हबली बबली एक बोतल होती है जिसमें पानी भरा होता है, उसमें तम्बाकू पड़ा होता है। आप धुएँ को लेते हैं, कुछ लोग उसे हुक्का कहते हैं, हम उसे हबली बबली कहते हैं। परमेश्वर ने कहा, सीढ़ियों से नीचे जाओ और उसमें पड़ी काली किताब को नष्ट कर दो। मुझे तो पता भी नहीं था कि वहाँ कोई किताब है। ये मेरे माता पिता के उद्धार के लिए था। मैं नीचे गया और वो बोतल देखी और उसकी बोतल के तले कुछ पत्थर थे। मैं गया और मैंने नष्ट कर दी, न जानते हुए कि मेरे पिता इस बात के लिए बात से दुखी ना होंगे। पर मुझे तो परमेश्वर की आज्ञा माननी थी। मैंने वो किताब ली और आग में फेंक दी। परमेश्वर के सामने सुनो कि चिल्लाने की आवाज़ें आई। मैं सचमुच हैरान हो गया। मुझे आग में उस किताब में से चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी। पहली बात कि वह जल नहीं रही थी। तब मैंने कहा, यीशु के नाम में। तब पवित्र आत्मा मेरे अंदर से हिली, यीशु के नाम में। तब मुझे उसी समय महसूस हुआ कि ये शैतानी है। जब मैंने कहा यीशु के नाम में, तो वो जलना शुरू हो गई और चिल्लाने की आवाज़ें निकलने लगी। तब अगले दिन मेरे माता-पिता सभा में आए जहाँ मैं प्रचार कर रहा था। उस रात वे बचाए गए, यानी प्रभु को अपनाया। मैंने इसे अतीत में अनुभव किया है। मैं उस पृष्ठभूमि या कहूँ परिवार या ख़ानदान से आया हूँ जो जादू टोना पर विश्वास करते थे। मेरे प्रभु में आने से पहले लोग मेरे घर आते थे, वे हथेली पढ़ते थे। वो आम बात थी। हम जादू टोना राशि में विश्वास करते थे और भविष्य बताने में। ये मेरी ज़िंदगी का हिस्सा था इस दुनिया में। जब आप इज़राइल में जाओगे तो आप शैतानी आँख चारों तरफ देखोगे, हर घर में जो कि शैतानी है। बहुत से यात्री इज़राइल में जाते हैं और दुकानों से खरीदते हैं, न जानते हुए कि उनकी प्रवृत्ति शैतानी है। तो परमेश्वर के पास बहुत कुछ कहने को है। मुझे सचमुच बताने की ज़रूरत है। किताबें, चीज़ें, वीडियो, तस्वीरें बाहर फेंक दो। यहोशू सात में कहता है, किंतु इज़राइल के लोगों ने यहोवा की आज्ञा न मानी। परमेश्वर इज़राइल के साथ बहुत गंभीर है। अगर किसी की प्रवृत्ति में श्राप है जो नष्ट कर दिया जाएगा, तो क्यों? क्योंकि ये कारण है शैतानी चीज़ों का। बाइबल साफ-साफ बताती है।
मैं तुम में कोई श्रापित चीज़ नहीं चाहता। अकान जरीको गया। उसने बेबीलोन का वस्त्र लिया हुआ था और वहाँ बहुत चांदी और सोना था। उन कपड़ों और सिक्कों पर शैतानी तस्वीरें बनी हुई थी। परमेश्वर ने उन्हें शैतानी चीज़ें कहा। कुछ लोग शहर को ए आई कहते हैं या आइल कहते हैं। उन्होंने कहा, ये छोटा सा कस्बा है, थोड़े लोग भेजो, पर वे फिर भी हार गए। उन चीज़ों ने परमेश्वर की योजनाओं को नष्ट कर दिया। तब यहोवा ने यहोशू को कहा, खड़े हो जाओ, तुम मुंह के बल क्यों गिरे हो? इज़राइल के लोगों ने मेरे विरुद्ध पाप किया और मेरी वाचा तोड़ी, क्योंकि परमेश्वर कबीले में शैतानी चीज़ों की आज्ञा नहीं देगा। उन्होंने वाचा का उल्लंघन किया। उन्होंने कुछ चीज़ों के लिए जिन्हें नष्ट करने का आदेश मैंने दिया था, इसलिए याकूब के या कहूँ इज़राइल की संतान वहाँ खड़ी न हो सकी और पीठ दिखाकर भाग आई। उन सोने और चांदी पर श्राप था, उन पर खून था, वो चीज़ें शैतानी थी। यदि आप यहोशू छः का सत्रह पढ़ें तो नगर और हर चीज़ इसमें यहोवा की है, केवल राहाब वैश्या और उसका घराना जीवित रहेगा। छः के अठारह में यह भी याद रखो कि इसके अतिरिक्त हमें सभी चीज़ों को नष्ट करना है। उन चीज़ों को मत ले आओ, यदि तुम उन्हें ले जाते हो तो तुम अपने डेरों में लाते हो तो तुम भी नष्ट कर दिए जाओगे। वो चीज़ें पूरे डेरे पर श्राप लेकर आई, वो सोना, चांदी और कपड़े, क्योंकि उनके सिक्कों और कपड़ों और सोने चांदी पर कुछ था। कई बार लोग नहीं जानते हुए हर घर में चीज़ें ले आते हैं और वो उन्हें श्रापित करती हैं। इसलिए अकान नष्ट हुआ। इसलिए बाद में वह मुसीबत लाने वाला बुलाया गया या कहूँ कहलाया गया। मैं कभी नहीं भूलूँगा, एक बार मैं प्रार्थना कर रहा था। मैंने कहा, एक आदमी एरिज़ोना से देख रहा है, तुम कैंसर से मर रहे हो, तुम ठीक नहीं हो रहे हो जब तक तुम अपने घर में से उस किताब को नष्ट नहीं करोगे। मैंने उसे पूरा बताया कि उस कमरे में जाओ, उस शेल्फ को देखो, वहाँ लाल किताब पड़ी है, उसे नष्ट करो।
तब उसने किताब को नष्ट किया और कुछ मिनट बाद फ़ोन किया और कहा कि मैं ठीक हो गया हूँ, मेरा दर्द चला गया है। और वो रो रहा था, वो ठीक नहीं हो रहा था और बहुत दर्द था। जब तक ठीक नहीं हुआ, जब तक उसने किताब को नष्ट नहीं किया। किताब किसी को श्रापित रख सकती है क्योंकि उसमें श्राप है। शैतान आकर्षित होता है देखने से, सुनने से, सूंघने से। वो उनका पीछा करते हैं, इसलिए कहते हैं कोई तस्वीर नहीं। इसलिए झूठे धर्मों में वो झूठी तस्वीरें हैं, झूठे परमेश्वर। वो मंत्र बोलते हैं, बार बार करते हैं, वो सुगंधित द्रव्य जलाते हैं। शैतान उन चीज़ों का पीछा करता है। मैं कई घर में गया हूँ और शैतानी उपस्थिति महसूस की है, एक बार से ज़्यादा। वह क्या है? मेरे लोग नष्ट हो रहे हैं ज्ञान की कमी के कारण। शैतान चुराने और घात करने आया है। वो चीज़ें शैतान को उनकी ज़िंदगी में खींचती है। जब मैंने अपने घर से किताब नष्ट की तो कहा, मैं मेरे घर कभी वापस ना आना। केवल नष्ट करना काफ़ी नहीं, आपको बोलना भी होगा। जब भी आप चीज़ों को फेंको या नष्ट करो तो आपको कहना होगा, चले जाओ यीशु के नाम में और कभी वापस ना आना। यीशु के नाम में मैं तुझे निकालता हूँ। यही बाइबल करने को कहती है। क्यों गरीबी पोर्टर प्राइस और कोलकाता भारत में है? मैं वहाँ होकर आया हूँ। कितनी गरीबी वहाँ है, क्योंकि वे मूर्तियों की पूजा करते हैं। हर जगह मूर्तियाँ, सुगंधित द्रव्य जला रहे हैं। मैंने देखा है जानवरों को काटते हुए, बच्चों को गोबर खाते हुए। यह देखना मुश्किल है। मैं वहाँ घूमते हुए कह रहा था, ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। गरीबी थी उन मूर्तियों और गुड़िया के कारण उस शहर में। बहुत भारी गरीबी कलकत्ता भारत में। आप विश्वास नहीं कर सकते। दुनिया की सबसे घटिया जगह कोलकाता और पोर्टर प्राइस, जहाँ से मैं होकर आया हूँ। कलकत्ता में हर जगह लोग मूर्तियों की पूजा कर रहे हैं। अगर आपको अपने बच्चों और परिवार की परवाह है तो ज़रूर सुनना। मैंने तीन साल परमेश्वर से अपने माता पिता के लिए प्रार्थना या कहूँ विनती की, पर कुछ नहीं हुआ जब तक मैंने किताब को नष्ट नहीं किया। अगले दिन, अगले ही दिन वे दोनों बचाए गए, यानी उद्धार में आ गए। जब मैं उस दिन मीटिंग से होकर गया तो मेरे पिता ने कहा, हम तुम्हारे जैसे कैसे हो सकते हैं? उस दिन उन्होंने जीवन पाया, उद्धार को यानी बपतिस्मा को पाया। शैतान आवाज़ से, जैसे तुरही या बाजे या तस्वीर और मंत्र से जो वे बार बार करते हैं, उससे आकर्षित होता है, और सुगंधित चीज़ों से जो आकर्षित करती हैं, जो झूठे धर्मों में मंत्र होता है। मेरी माँ के पास उन दासों या पुजारियों की तस्वीरें थी मेरे घर में, और वो उनकी पूजा करती थी। तस्वीरें और सुगंधित द्रव्य शैतानी चीज़ें हैं, ठीक है? और मेरी माँ पूजा करती थी और मैं पैरों की आवाज़ और चैन की घसीटने की आवाज़ को सुनता था अपने घर में, यानी जैफा में। उन चीज़ों के कारण चारों तरफ शैतान घूम रहे थे। मैं आपको कहना चाहता हूँ, आपने घर को साफ करो, उसके कारण आपके घर में शैतान है। वो आपकी गरीबी, पीड़ा और बीमारी रख सकता है आपके अंदर। सोचो, लोग गले में ताबीज पहनते हैं, वे शैतानी प्रवृत्ति है। मैं फिलीपींस से एक औरत को जानता हूँ, उसके पति के पास मूर्तियाँ थी। वो जानती थी वो चीज़ें शैतानी हैं। उनकी ज़िंदगी में बीमारी, दुख, क्लेश आता था। उसने वो कुछ निकाल कर फेंक दिया। उसका पति गुस्सा होता था, जिद्दी था। तब उनका परिवार पवित्र आत्मा से भर गया। तब उन्होंने सेवकाई करनी शुरू की। वे मेरी सभा में आए थे। एक बार मैं अफ्रीका में गया और एक औरत एक मखौटा पहने मेरी तरफ आ रही थी। आप उसके द्वारा शैतान को महसूस कर सकते हैं। वो मुझे चुनौती दे रही थी। आप महसूस कर सकते हो वो शैतानी है। इस तरह के मखौटे शैतानी उपस्थिति को ला सकते हैं। इस तरह के मखौटों से सावधान रहो अगर आपने दीवारों पर लटकाया है और तंत्र मंत्र की किताबें से बचो। कुछ लोगों के पास तंत्र मंत्र की किताबें होती हैं। कुछ लोग वैम्पायर की मूवीज़ देखते हैं और डरावनी कहानियाँ देखते हैं। एक लड़की टोरंटो कनाडा में से मेरी मीटिंग में आई, जिसका नाम सिल्विया है, जो शुक्रवार देर रात तक भूत और वैम्पायर की मूवी देखती थी। वो लड़की शैतान के कारण पीड़ित थी और शैतान ने उसे काबू में किया हुआ था। हमने उसमें से एक से ज़्यादा दुष्ट आत्माएँ निकाली क्योंकि वो अजीब मूवीज़ देखती थी। तब वो बचाई गई, पर हमें सावधान रहना चाहिए। कुछ लोग ताबीज और सिंग, यानी किसी चीज़ का, जानवर का सिंग होता है, अपने गले में पहनते हैं, जो कि शैतानी है। मैंने अपनी सभा में कई बार देखा है कि लोग ताबीज पहनते हैं और मैं उन्हें कहता हूँ, निकाल दो, वो शैतान को आकर्षित करते हैं। चाहे वो तस्वीरें हों और मूर्ति हो, चाहे मिस्री देवताओं या दुनिया में से कहीं की, उसे निकाल दो। आपके घर में नहीं होनी चाहिए। राशियों को निकाल दो। जब मैं ब्राज़ील में था, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, मैं होटल की लॉबी में था और मैं वहाँ सैंडविच खा रहा था। मैंने देखा जुलूस में लोग नाच रहे हैं और गा रहे हैं। शैतानी चीज़ें महसूस हो रही थी कि मैं उसे देख भी न सका। मैंने कहा, हमें यहाँ से निकलना चाहिए, क्योंकि लोग देख रहे थे वो शैतानी था। वो जो सब कर रहे थे वो शैतानी था, क्योंकि वे झूठे धर्म थे। शैतानी चीज़ हैं राशि, पोर्नोग्राफी और कुछ प्रकार की मार्शल आर्ट और शैतानी प्रवृत्ति, क्योंकि वो शैतानी दिमाग से पैदा हुई हैं, ना कि पूरी मार्शल आर्ट। शैतानी मुखौटे, गुड़िया, मियामी की हर दुकान पर आपको ये दिखाई देगा। और हथेली पढ़ना और कॉफ़ी के कप को पढ़ना जो हम करते थे इज़राइल में। शैतानी आँखें लोगों के घर में हैं। गलातियों पाँच का बीस में कहता है, व्यभिचार, अपवित्रताई, भोगविलास, मूर्ति पूजा, जादू टोना, बैर भाव, लड़ाई झगड़ा, डाह, क्रोध, मतभेद, ईर्ष्या, ये सब शैतानी हैं। शाऊल क्यों मारा गया? क्योंकि वह जादू टोना करने वाली के पास गया था।
जैसे बुद्धा की तस्वीर, क्रिस्टल बॉल, आपको उनकी ज़रूरत नहीं है। कोई भी वस्तु जिसकी लोग पूजा करते हैं। जब मैं कुछ सालों पहले मिस्र गया तो वो मुझे म्यूज़ियम में ले गए। मैंने कहा, यहाँ से मुझे बाहर निकालो क्योंकि मैं ये देख नहीं सकता। आप शैतानी चीज़ों को महसूस कर सकते हैं। तब वो व्यक्ति हमें नीचे ले जाना चाहता था जहाँ काम चल रहा था और मंदिर था। तब पूरी बस ने कहा, हम वहाँ नहीं जा, जाएंगे, हम नहीं देखना चाहते। जब हम म्यूज़ियम में थे तो हम शैतान को महसूस कर सकते थे। वहाँ हम महसूस कर रहे थे कि कोई हमें दबा रहा है। मैं आपको बता रहा हूँ, वे वो व्यक्ति बहुत दुखी हुआ। हमने कहा, हम नहीं, उस मंदिर को नहीं देखना चाहते, तो क्यों हम अपने आप को चोट पहुंचाएं। कुछ लोग वहां जाकर निशानियां खरीद लेते हैं, जैसे मिस्री देवताओं की और कुछ भी। कई बार रॉक म्यूज़िक, लिरिक और रैप भी शैतानी होते हैं, उन्हें मत सुनो। और भाग्य बताना और हैलोवीन और प्रोग्राम जो भूतों पर होते हैं वो सब शैतानी हैं। लोग उन बेकार चीज़ों को देखते हैं। एक ने मुझे पत्र लिखा, उसने एंजल्स की मूर्तियाँ होती हैं जो, और घर से बाहर फेंक दी, क्रूस को बाहर फेंक दिया। मैं कहना चाहता हूँ, शांत हो जाओ। हर चीज़ जो परमेश्वर को महिमा देता है वह ठीक है। क्रूस याद दिलाता है परमेश्वर के प्यार को। अगर आपके पास क्रूस है तो वो आपको उसका प्यार याद दिलाएगा। अगर आप उसकी आराधना करते हैं तो ये अलग बात है। शैतानी मूवीज़, वैम्पायर, भूतों की कहानी या मूवीज़, किताबें जैसी राशियाँ, ज्योतिषी विद्या खतरनाक है। आपको अपने छोटे बच्चों को शैतानी कार्टून नहीं देखने चाहिए क्योंकि वो आपका घर है और आपका अधिकार है। वो चीज़ें बंद करनी चाहिए और उनके लिए प्रार्थना करें, यीशु के लहू को लगाएं। और शैतानी गेम्स भी नहीं खेलनी चाहिए। मैं आपको कहना चाहता हूँ, अगर आप इज़राइल जाएं तो वहाँ से शैतानी आँख न खरीदें। मेरे कहने का मतलब है दुकानों से, अगर आपके पास है तो जला दें। कई बार आप इज़राइल में दुकानों पर आपको हाथ मिलेंगे जिन पर आँख के निशान होंगे, उन्हें मत खरीदना।
जब मैं छोटा था तो जादू टोना करने वाली आती थी और हाथ हिलाती थी और हमें कुछ महसूस होता था। कुछ लोग मिस्र में जाकर निशानियाँ खरीदते हैं, वो सब शैतानी हैं। कई बार लोग मीटिंग में मेरे पास सभा में आते हैं और उन्होंने सींग पहने होते हैं, किसी जानवर के सींग गले में। मैं उन्हें निकालने को कहता हूँ, तब वो ठीक होते हैं। कुछ लोग अमेरिका में खिड़कियों पर ड्रीम कैचर लटकाते हैं ताकि शैतानी सपनों से दूर रख रखे। वो सब चीज़ें शैतानी हैं। अगर आपने कोई शैतानी टैटू बनाया है तो उसे मिटा दें। आपको उसके बारे में सोचना चाहिए। अगर आपने किसी व्यक्ति का नाम या बाइबल के वचन लिखे हैं तो वो ठीक है। एक व्यक्ति को आत्माएँ देखने का वरदान था, तो उसने देखा कि टीवी से आत्माएँ निकलकर लोगों के पीछे लग रही हैं। भूत वाली मूवी कभी नहीं देखें। कोई चीज़ जो यीशु की महिमा को नहीं देता उसे न देखें। कोई चीज़ आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगी जब तक आप उसे अनुमति नहीं देते, जब तक आप उसमें विश्वास नहीं करते। अगर आप गुड लक के ताबीज के पीछे पड़ेंगे तो आप मुसीबत में पड़ेंगे।
इसे समझना आसान है। कोई भी चीज़ जिसकी आप वर्शिप करने लगो उसे बाहर फेंक दो। और मेरे पास भी यीशु मसीह की तस्वीर है जिसमें वो नाव पर खड़ा है। वो मुझे प्रेरणा देती है कुछ करने के लिए।
हे दोस्तों, अगर आप channel पर नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी वाले बटन को दबाना मत भूलना ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। मैं इस channel पर आपके लिए पोस्टर, प्रॉफिट, pastor उन सब की गवाहियाँ और उनके प्रचार लेकर आऊँगा कि परमेश्वर ने उनसे कौन से काम लिए, उन्होंने ऐसा क्या किया, परमेश्वर उनकी ज़िंदगियों में क्या किया। मैं इस channel पर आपके लिए लेकर आऊँगा, चाहे वो pastor किसी भी देश से क्यों ना हो। और आखिरी और ज़रूरी बात, इस channel को अपने मसीह भाई बहनों और अपने चर्च के लोगों के साथ बांटना मत भूलना ताकि वे सब मसीह में बढ़ते जाएं और विश्वास में बढ़ते जाएं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले हफ्ते। अलविदा।